असलाम अलेकूम फ्रेंट्स मैं हूँ डाइटिशन फरीदा आज मैं आपको बताने वाली हूँ समर फूट के बारे में समर का सीजन जो ही वो राइट टाइम है डाइट चेंज करने का गर्मी की सीजन में बहुत साथा स्वेटिंग होती है उस वो जिससे बहुत सारे हेल्फ प्रॉब्लम होने के चांसिज होते हैं जैसे डिहाइडरेशन, इसकिन सैंसिटिविटीज, विटैमिन्स और मिनरल्स की कमी हो जाती है और जिन फूट के बारे में आज में आपको बताने वाली हूँ, वो समर की सीजन के लिए बेस्ट फूट है और ये आपको हेल्फ प्रॉब्लम से भी बचाता है, यानि कि प्रोटेक्ट करेंगे So friends, वीडियो स्टार्ट करने से पहले, अगर आपने अब तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें, ताकि हमारे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे So friends, आज का जो हमारा वीडियो है, वो हम दो पार्ट में बनाने वाले हैं जो हमारी फूड है, वो है 12 फूड, 12 फूड है, जो समर की सीजन में हमें यूज करना है तो आज के हम इस वीडियो, आज के हमारे वीडियो में, हम जो है वो 6 फूड के बारे में जानेंगे और अगले वीडियो में, नेक्स्ट 6 फूड के बारे में जानेंगे So हमारा पहला फूड जो है, वो है टॉमेटो टॉमेटो में जो है, बहुत सारे एंटी आक्सिदेंट पाए जाते हैं, जैसे लाइकोपीन और ये विटामिन C भी कंटेन करता है टॉमेटो जो है वो ब्लट को साफ करता है, इम्म्यूनिटी को बढ़ाता है, कॉलिस्ट्रोल लेवल को कम करता है, माइग्रेन को कम करता है प्रेंट्स आपने सुना होगा कि जिने माइग्रेन का प्रॉब्लम होता है उनको गर्मी की सीजन में बहुत जारा बढ़ जाता है सेर का दर्द उनका बढ़ जाता है तो जो है वो माइग्रेन को भी कम करता है टोमेटो और ये स्किन को भी क्लीन करता है हमारा second food जो है जुकीनी, जुकीनी को कहा जाता है तुरई, तुरई में जो है बहुत जारा पानी होता है, इसमें पैक्टिन नामी फाइबर भी पाया जाता है, जो हार्ट हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है, और कॉलिस्ट्रोल लेवल को भी कम करता है, तुरई भी एक वो है water melon, so friends water melon के बारे में हम already एक वीडियो बना चुके हैं, तो उपर दिये गए i button पर आप क्लिक करें, तो आपको water melon का वीडियो दिखाई देगा, और हमारा चौथा food जो है वो है orange, यह जो food है orange, यह sweet और citrus fruit है, इसमें जो है बहुत सारे vitamin C, और potassium पाया जादा है, पसीनी के जरी क्या होता है, हमारे body का potassium निकल जादा है, जिसकी वज़े से muscle cramps होते हैं, औरेंज खाने से कि हम यह muscle cramps हमें protect करता है, क्योंकि orange में 80% water होता है, यह हमारे immune system के लिए भी बहुत अच्छा होता है, यह skin को damage से बचाता है, blood cholesterol level को कम करता है, blood sugar को normal रखता है, और यह खाने स यानि के orange खाने से cancer होने के chances बहुत कम हो जाते हैं, हमारा 5th food है, योगर्ट और curd, योगर्ट में बहुत सारे nutrients होते हैं, ठीक है, इससे क्या होता है, हमारी body को जिनकी जरूरत होती है, especially वह food उसमें पाए जाते हैं, especially इसमें calcium होता है, vitamins होता है, trace minerals होते हैं, और इसमें बहु digestive system जो है, वह अच्छा होता है, hypertension के वह ये कम करता है, और women's को usually जो वीजाइनल infection होता है, उससे भी बचाता है, जो 6th food है, वह ग्रीन टी, ग्रीन टी जो है, वह full of antioxidant होता है, ये जो है वह allergies होने से बचाता है, ग्रीन टी, body के fat को यानि के चर्वी को कम करता है, skin को clean करता है, depression से बचाता है, यानि कि जो mentally stress होता है, उसको कम करता है, और memory को बढ़ाता है, cancer patient के लिए बहुत अच्छी होती है, diabetes के लिए भी best है, इसी तरह blood cholesterol level को भी ये कम करता है, usually हम green tea को जो है वह hot यानि कि गरम पानी में पीते हैं, लेकिन summer की season को में हमें इसे जो है ice डाल कर पीना है, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है, तो इसे like करे, comment करे और जादा से जादा share करे, thank you